हेलो फ्रेंड्स, मैं pushpendra dhakad स्वागत करता हूं आपका धाकड़ एकेडमी में। और इस वीडियो में पढ़ेंगे आज future perfect tense के बारे में। future perfect tense, तो इसकी पहचान होती है, इसकी पहचान होती है अगर किसी भी वाक्य के या सेंटेंस के लास्ट में चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे आता है तो वो आपका कहलाता है future perfect tense. जैसे कि वो खाना खा चुका होगा, वो बाजार जा चुका होगा, प्लेन उड़ चुका होगा और ट्रेन जा चुकी होगी। तो इस तरह के सेंटेंस में आपको होता है future perfect tense. अब आते हैं इसकी हेल्पिंग वर्ब। इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है will have, will have, और वर्ब की वही थर्ड फॉर्म आएगी, क्योंकि आपको पहले ही पता और अभी फिर से बता रहा हूं कि जो आपका परफेक्ट टेंस होता है उस वर्ब की हमेशा थर्ड फॉर्म आती है, चाहे वो फ्यूचर हो, प्रेजेंट हो, चाहे वो पास्ट हो। चलिए तो आते हैं सिंपल सेंटेंस पर। सिंपल सेंटेंस क्या है आपका? सबसे पहले formula, subject plus helping verb plus verb का third form plus object. Train जा चुकी होगी, ट्रेन जा चुकी होगी, तो train will have gone, train will have gone. वो खाना खा चुका होगा, वो खाना खा चुका होगा, he will have taken food या ईटन फूड। तुम गाना गा चुके होंगे, तुम गाना गा चुके होंगे, तो you will have sung a song, you will have sung a song. तुम इंग्लिश सीख चुके होंगे, तुम इंग्लिश सीख चुके होंगे, तो you will have learned English, you will have learned English. तो इसी के साथ आपका सिंपल सेंटेंस फिनिश होता है। अब आते हैं नेगेटिव सेंटेंस पर। तो इसका फॉर्मूला होगा subject plus will plus not then have then verb का थर्ड फॉर्म then object, या फिर subject plus won't plus have plus verb का third form plus object. Train नहीं जा चुकी होगी, ट्रेन नहीं जा चुकी होगी, तो ट्रेन वोंट have gone या train will not have gone, train will not have gone. तुम इंग्लिश नहीं सीख चुके होंगे, तुम इंग्लिश नहीं सीख चुके होंगे, तो you won't have learned English, you won't have learned English या you will not have learned English. वो खाना नहीं खा चुका होगा, वो खाना नहीं खा चुका होगा, he won't have taken food. तुम डांस नहीं कर चुके होंगे, तुम डांस नहीं कर चुके होंगे, तो you won't have dance danced, you won't have danced, you won't have danced. तो गाइस इसी के साथ आपका नेगेटिव सेंटेंस खत्म होता है। अब आते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस पे। ध्यान रखना है, इसमें सबसे पहले आएगा will, then आपका आएगा subject, then have plus verb का थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। क्या वो खाना बना चुका होगा, क्या वो खाना बना चुका होगा, तो will he have, will he have cooked food, will he have cooked food. क्या ट्रेन जा चुकी होगी, क्या ट्रेन जा चुकी होगी, तो will train have gone, will train have gone.
क्या वो गाना गा चुका होगा, क्या वो गाना गा चुका होगा, तो will he have sung a song, will he have sung a song. तो इसी के साथ आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस फिनिश होता है। अब आता है इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव। तो सबसे पहले आपका आएगा will, then subject, then not, then have, then verb का third form, then object, question mark, या फिर वोंट, then आपका subject, then have, then verb का थर्ड फॉर्म, then object. क्या वो खाना नहीं बना चुका होगा, क्या वो खाना नहीं बना चुका होगा, तो won't he have cooked food, won't he have cooked food. क्या वो गाना नहीं गा चुका होगा, won't he have sung a song, won't he have sung a song. क्या वो नहीं जा चुका होगा, क्या वो नहीं जा चुका होगा, तो won't he have, won't he have gone, won't he have gone. तो गाइज इसी के साथ आपका future perfect tense भी फिनिश होता है। तो होप you guys आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो फीडबैक में जरूर बताएं और अपने दोस्त को, रिलेटिव्स को, फ्रेंड जितने भी लोग हैं सबको रिकमेंडेड जरूर करें ये कोर्स और उनको भी इंग्लिश सीखने में उनकी मदद करें। Thanks for watching.